हेलो एवरीवन, ये M C S A part twenty two video है और इसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं विंडोज़ के लॉग्स। लॉग्स फाइल क्या होती है गाइस, जिसको हम event viewer के नाम से जानते हैं। एक्चुअली माइक्रोसॉफ्ट सर्वर में जब हम कोई सेटअप करते हैं, कोई कॉन्फ़िगरेशन करते हैं और कोई भी सर्विसेज इंस्टॉल करते हैं या कॉन्फ़िगर करते हैं, तो हर सर्विसेज में क्या होता है, लॉग उस समय लॉग फाइल क्रिएट होती है। जैसा कि आपको पहले ही मैं बता चुका हूँ कि एक्टिव डायरेक्टरी डेटाबेस जो होती है उसमें तीन फोल्डर होता है, N T D S, N T D S and sys vol folder. Sys vol जो होती है, जो दूसरी N T D S folder होती है, उसमें हमारी लॉग फाइल स्टोर होती है। तो ये लोकेशन होता है उसका। ये लॉग फाइल होती क्या है कि जब भी कोई आप कोई सर्विसेज इंस्टॉल करोगे तो एक लॉग फाइल क्रिएट होगी। लॉग फाइल में उसका एक इवेंट आईडी होता है, जनरेट होता है, राइट। इसीलिए इसका नाम हम देते हैं event viewer के नाम से। माइक्रोसॉफ्ट ने इसको दिया है event viewer कि आ, ये जो होता है माइक्रोसॉफ्ट का बाय डिफ़ॉल्ट विंडो सर्वर के लिए लॉग फाइल है। लॉग फाइल आप जिससे ट्रबल शूटिंग कर सकते हो और ये जान सकते हो कि क्या प्रॉब्लम है, राइट। कोई भी अगर प्रॉब्लम आई है तो क्या प्रॉब्लम है, ट्रबल शूटिंग के लिए टूल्स दिया है। इनबिल्ट टूल है माइक्रोसॉफ्ट सर्वर का। और नॉर्मली कंपनी में एक्चुअली इनबिल्ट टूल का हम यूज़ नहीं करते, थर्ड पार्टी टूल्स होते हैं। थर्ड पार्टी टूल्स है, वेरिटास है, बहुत सारे L D M S land disk management है, बहुत सारे टूल्स है, अलग अलग टूल्स है, राइट। पैम टूल है। तो ये जो होता है ये माइक्रोसॉफ्ट का बाय डिफ़ॉल्ट टूल है। तो नॉर्मली इससे ट्रबल शूट करना क्वाइट डिफ़िकल्ट रहता है, इसलिए कंपनी क्या करती है, थर्ड पार्टी टूल्स का यूज़ करती है। और उसके बारे में बताऊंगा अभी कि क्या बेनिफिट रहता है। तो यहाँ पे देखो टाइप्स ऑफ लॉग, जो लाइव लॉग जनरेट होता है, जैसे मान लो एप्लीकेशन रिलेटेड कोई स्टफ अगर आप कंपनी में कर रहे हैं, अपने सर्वर में कर रहे हैं, तो application related log file create होती है। और सिस्टम रिलेटेड, हार्डवेयर रिलेटेड कुछ ऐसी एक्टिविटी है तो ये सिस्टम रिलेटेड लॉग फाइल होती है। और कोई परमिशन या पॉलिसी देता है तो security related log file create होती है। और कोई इंस्टॉलेशन करते हैं तो सेटअप फाइल होती है। मतलब अलग अलग ये लॉग फाइल होती है, टाइप्स ऑफ लॉग्स है ये, राइट। और जब ये लॉग फाइल क्रिएट होती है तो हर लॉग का एक इवेंट आईडी होता है। जैसे मान लो एक लॉग का इवेंट आईडी है वन थाउजेंड वन, तो ये यूनिक रहेगा इसी सर्विसेज के लिए। होता क्या है, जैसे मान लो पर्टिकुलर कोई एक D H C P service install कर रहे हैं, उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गया तो ये इवेंट आईडी क्रिएट हो जाती है ऑटोमेटिक उसमें। तो अगर मान लो आपसे ट्रबल शूटिंग नहीं हो पाया तो जस्ट उस पर डबल क्लिक करोगे तो उसके बारे में कॉज क्या, क्यों हुआ ऐसा, वो इन्फॉर्मेशन बता देगा आपको। उसके बाद भी अगर आपने ट्रबल शूट नहीं कर पाए तो आप इस इवेंट आईडी को माइक्रोसॉफ्ट को भेजना रहता है। अगर आपने लाइसेंसिंग लिया है तो, इसीलिए कहते हैं लाइसेंस अगर सर्वर आपने लिया है तो बेटर रहता है कंपेयर टू ट्रायल वर्जन, जैसा कि हम डाउनलोड करके हम लोग यूज़ करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर लाइसेंस आपके पास है तो उस समय क्या होगा, ये इवेंट आईडी अगर आप भेज दोगे माइक्रोसॉफ्ट के पास तो वहाँ की टीम देखेगी और समझ जाएगी क्या प्रॉब्लम है, आपका सर्वर रिमोटली लेके वो लोग ट्रबल शूट कर देते हैं।
राइट। इसीलिए मॉनिटरिंग टूल होता है। मॉनिटरिंग टूल मतलब क्या, ट्रबल शूटिंग, पकड़ना क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ऐसा नहीं होता सर्वर में इतने सारे सर्विसेज चल रहे होते हैं कि ऐसा नहीं कि कुछ प्रॉब्लम आए तो आप फॉर्मेट कर दो, ऐसा कुछ नहीं होता है। हर सर्विसेज के लिए हर लॉग देखना होता है कि कभी भी लॉग क्रिएट हुआ तो उसको शॉर्ट आउट करना है। ये लॉग जो होती है तीन तरह की होती है, एक इन्फॉर्मेशन आपको देगी, जो सब कुछ अगर करेक्ट है, सारा कॉन्फ़िगरेशन राइट हो गया तो इन्फॉर्मेशन मतलब करेक्ट है। वार्निंग मतलब वार्निंग देगा आपको, अलर्ट करेगा, अलर्ट मैसेज रहेगा ये कि आ, ये प्रॉब्लम हो सकता है। और एरर मतलब कुछ प्रॉब्लम आ गया और इसका कोई सोल्यूशन अब नहीं है, तो एरर नहीं आना चाहिए। ये रेड कलर का डेंजरस जो रहता है वैसा आइकॉन्स आपको दिखने को मिलेगा ये, तो ऐसा नहीं वेट करना है, राइट। आपको क्या करना होता है, वार्निंग जब आता है तभी आपको शॉर्ट आउट कर लेना प्रॉब्लम को, चाहे अपने शॉर्ट आउट करो, चाहे अपने सीनियर से कराओ, या तो फिर आप माइक्रोसॉफ्ट से हेल्प लो। अगर आपसे नहीं हो पा रहा तो मेल करेंगे, अगर लाइसेंसिंग है तो माइक्रोसॉफ्ट टीम क्या करेगी उसको आपको सपोर्ट देगी, राइट। और ये देखो थर्ड पार्टी टूल्स होते हैं, बहुत सारे थर्ड पार्टी टूल्स है। नॉर्मली ये जो event viewer है माइक्रोसॉफ्ट का इनबिल्ट टूल है, जिसको नॉर्मली ज़्यादातर अगर कंपनी देखे तो वो कोई यूज़ नहीं करता है। Ninety five percent organisation companies में ये टूल्स यूज़ होते हैं। वेरिटास है जो एच पी का टूल है, और या तो लैंड डिस्क मैनेजमेंट है। ये लैंड डिस्क मैनेजमेंट पे मैंने काम किया है और जहाँ तक कि मेरा एक्सपीरियंस रहा है, लैंड डिस्क मैनेजमेंट बहुत पावरफुल टूल है। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है लैंड डिस्क का, कि अगर मान लो यहाँ पे आपके पास एक सर्वर है, एक सर्वर है और कई सारे ये इसमें हमने LAN disk management L D M S tool को इंस्टॉल कर रखा है, एल डी एम एस, और आपके पास अलग अलग सर्वर हैं। यहाँ से मान लो आपके पास एक विंडो का सर्वर है, एक लिनक्स का सर्वर है, एक मैक का सर्वर है, अलग अलग अगर है, विंडो का है, मैक का है और लिनक्स का है, राइट। तो अलग अलग ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये सबको मैनेज करता है ये टूल्स, राइट। मतलब ये एक ही जगह, एक ही डिस्प्ले पे, एक ही जगह पे अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम को भी मॉनिटर कर लेगा एक साथ। तो ये बहुत पावरफुल टूल्स होता है। इसके लिए हमें डेटाबेस के लिए एसक्यूएल सर्वर इंस्टॉल करना पड़ता है, राइट। ये कॉन्फ़िगरेशन बहुत इम्पो बहुत मतलब सब सब लोग नहीं कर सकते हैं इनफैक्ट, और आपके पास रिसोर्सेस ज़्यादा होना चाहिए, एसक्यूएल सर्वर होना चाहिए डेटाबेस के लिए। नॉर्मल वेरिटास वगैरह में नहीं ज़रूरत पड़ती, डायरेक्ट आप विंडो सर्वर के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई डेटाबेस अलग से एक्सटर्नली ज़रूरत नहीं पड़ती, उसी के अंदर डेटाबेस रहेगा।
राइट। तो ऐसे टूल्स को हम लोग यूज़ करते हैं। तो आ, आज का जो ये सेशन मैंने बताया विंडो लॉग्स मतलब विंडो का event viewer है, तो आ, ये सेशन में था माइक्रोसॉफ्ट के और इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। लेकिन आपको ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप कंपनी में इन होते, जब वर्किंग आप जॉब करेंगे तो आपको event viewer पे काम नहीं करना रहेगा, लेकिन मॉनिटरिंग वैसे ही रहेगा जैसे आप थर्ड पार्टी का यूज़ कर रहे हो वैसे ही वो भी रहेगा, ठीक है, सेम रहेगा। तो इसलिए इसी पे अब हमारे पास थर्ड पार्टी टूल्स अभी नहीं है तो हम इसी पे वर्क करके आपको दिखाएंगे कैसे इसको मॉनिटर करना रहेगा, ठीक है। तो एक मॉनिटरिंग अगर आ गया तो कोई भी मॉनिटरिंग आप कर सकते हैं। इसको मैं बताने जा रहा हूँ कैसे फिल्टर करना है, कैसे लॉग जनरेट करना है, कैसे करना है। सो गाइस, हम अपने विंडो सर्वर टू थाउजेंड ट्वेल्व पे आ गए हैं ये, और यहाँ पे मैं दिखाऊंगा आपको कहाँ पे लॉग हम देख सकते हैं। तो ये टूल्स में जाओ और इसमें ये माइक्रोसॉफ्ट का इनबिल्ट टूल है, तो यहाँ पे है event viewer, और इसको कुछ इंस्टॉल करने वरने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं विंडो लॉग करके है, और विंडो लॉग में आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ से देखो एप्लीकेशन है, राइट, ये इसके लॉग्स हैं, यहाँ देख सकते हैं बहुत सारे लॉग्स आपको मिलेंगे और तीन तरह के लॉग मिलेंगे। जो इन्फॉर्मेशन है ये ऐसा है, और वार्निंग रहेगा तो येलो कलर का आपको वहाँ पे दिखेगा वार्निंग, और एरर आ गया, एरर मतलब रेड कलर का है, डेंजरस है। पहले वार्निंग में दिखाना चाह रहा हूँ आपको, वार्निंग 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 तो बहुत सारा आया होगा क्योंकि ये देखो यहाँ पे वार्निंग है, ये डबल क्लिक कर रहा हूँ, देखो जब डबल क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको आ, इसका इवेंट आईडी मिल जाएगा। यहाँ देखो इवेंट आईडी थाउजेंड है, राइट। तो ये इवेंट आईडी थाउजेंड है, तो क्या प्रॉब्लम है अगर इसको आपको देखना है तो इसको आप क्या करो, गूगल करोगे तो भी आपको इसके बारे में मालूम हो जाएगा कि ये क्या प्रॉब्लम है, राइट। तो ये और अपने शॉर्ट आउट करने की कोशिश करो, यहाँ पे दिखाएगा कि क्या प्रॉब्लम है, किस रिलेटेड ये प्रॉब्लम है, लॉग ऑन प्रॉब्लम है या क्या इंस्टॉलेशन रिलेटेड सेटअप प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है, और तो उसको शॉर्ट आउट कर लो, या तो फिर आपको क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट को देना है। और दूसरा चीज़ क्या है, यहाँ पे देखो एरर अगर आ गया तो क्वाइट डिफ़िकल्ट है उसको मैनेज करना। ये देखिए ये इवेंट आईडी क्या है, बारह सौ कुछ one thousand two hundred eighty four event I D है, और किसके लिए है ये दिखा देगा यहाँ पर, राइट। तो ये देख सकते हैं आप। हम क्या कर रहे हैं, एक इवेंट आईडी मैं आपको कॉपी करके गूगल में जस्ट मैं पेस्ट करके दिखाता हूँ आपको, और कुछ ना कुछ आपको आ, मिलेगा। देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, उस आईडी को सिंपली पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्या है, विकीपीडिया देख लीजिए यहाँ पे, राइट। आ, ये क्या प्रॉब्लम है, इवेंट आईडी आपको दिख जाएगा, इवेंट आईडी ये इसके बारे में पूरा आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट का है, क्या है इशू, कैसे इसको सॉर्ट आउट करना है, इसके बारे में आप देख सकेंगे। आएगा धीरे धीरे करके। और या तो आप यहाँ पे दूसरा कोई लिंक देख लो, एक में नहीं है, मतलब वो रिलेटेड प्रॉब्लम बता देगा आपको। और कंफ्यूजन रहे तो आप क्या करो, इवेंट आईडी लिख दो यहाँ पे, इवेंट आईडी और पेस्ट कर दो उस नंबर को, राइट। और ये यहाँ पे आपको दिखा देगा क्या प्रॉब्लम है। ये देखो एरर है, क्या चीज़ है, किस रे W D S, yes yes W D S, W D S window deployment services हमने इंस्टॉल किया था और उस समय कुछ इशू हमें आया था, वही एरर है। यहाँ पे दिखा देगा वो चीज़ आपको कि किस रिलेटेड ये प्रॉब्लम है, राइट। तो ये सारा चीज़ आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, और नहीं आ रहा है तो फिर ये देखो window W D S W D S इसका ये प्रॉब्लम है, राइट। तो ये हमारे क्या होते हैं, लॉग फाइल्स होते हैं। event viewer है, यहाँ देखो ये इवेंट आईडी जनरेट होता है, यूनिक रहता है ऐसे ही। तो होता क्या है गाइस, जैसे मान लो वार्निंग है, बहुत सारे वार्निंग आ गया है, चाहे एरर आ रहा है, राइट। तो पहले ये लॉग टाइप मैंने बताया क्या क्या है, एप्लीकेशन है, सिक्योरिटी, आप देखो सिक्योरिटी रिलेटेड रहेगा, राइट, सेटअप रिलेटेड रहेगा, सिस्टम रिलेटेड रहेगा। तो कैसा एप्लीकेशन रिलेटेड ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, तो आप क्या करना है, यहाँ से फ़िल्टर कर लो, इधर जाके फ़िल्टर लॉग्स कर लेंगे हम यहाँ पे, सेव फिल्टर, यहाँ से हम फिल्टर कैसा आपको चाहिए, वार्निंग चाहिए, राइट, और यस केवल वार्निंग चाहिए हमें, तो वार्निंग वाले सारे लॉग यहाँ पे क्या हो जाएगा, आ जाएगा सभी में से, राइट। और इसको हम क्या करेंगे, सेव कर लेंगे, आ, तो सेव इसको कर लो, और ये लोकेशन पूछेगा, किसी भी लोकेशन में आप इसको सेव कर सकते हैं, और उसको क्या करना रहेगा, मेल कर देना रहेगा माइक्रोसॉफ्ट को। इवेंट आईडी इसको सेव कर लो, किस लैंग्वेज में आप वो करना चाह रहे हैं, तो यहाँ से आपको देना रहेगा इंग्लिश में, और इसको आप सेव कर लो बस, राइट। और ये, ये उसको आप डायरेक्ट क्या करो, माइक्रोसॉफ्ट को दे सकते हैं। यहाँ से जाके आप देख सकते हो इसका ये डेस्कटॉप पर इवेंट यहाँ पर है, डबल क्लिक करेंगे और ये आ जाएगा, यहाँ पे सारे वार्निंग यहाँ दिखा देगा।
राइट। तो ये ये जो है इवेंट आईडी होते हैं, राइट। इवेंट आईडी देखो सारा वार्निंग यहाँ पे आ जाएगा ऐसे। तो ऐसे हम क्या करते हैं, किस लिए होता है, ट्रबल शूटिंग के लिए होता है ये, स्पेशली ट्रबल शूटिंग के लिए, राइट। और इसके बाद हम क्या करते हैं, इस मॉनिटरिंग टूल में और क्या होता है, मॉनिटरिंग टूल में एक तो हो गया ये आप प्रॉब्लम कॉज जो है उसका इवेंट आईडी जनरेट हो जाएगा, आप इवेंट आईडी यहाँ से ऐड कर सकते हो, आप सॉर्ट आउट कर सकते हो प्रॉब्लम को, या तो फिर आपसे नहीं होता तो माइक्रोसॉफ्ट को आप भेज दो इसे, राइट, सॉर्ट आउट करेंगे, उनका काम है। और दूसरा चीज़ परफॉर्मेंस वगैरह अगर चेक करना है तो यहाँ से हम देख सकते हैं, जान सकते हैं अपने सर्वर की परफॉर्मेंस वगैरह, राइट। तो वो सारी चीज़ें हम इसमें देख सकते हैं मॉनिटरिंग टूल। तो यहाँ से लॉग वगैरह हो गया। वो अगर उसके लिए सबसे बढ़िया क्या है, आप यहाँ से ना देख करके परफॉर्मेंस आपको डायरेक्ट यहाँ दिखाता हूँ कि आ, जो हमारा ये है टूल्स एक्टिव डायरेक्टरी का, यहाँ पर हम टूल्स में जाएंगे और यहाँ से हम देख लेंगे, यहाँ से परफॉर्मेंस वगैरह हम चेक कर सकते हैं। टास्क मैनेजर में रिसोर्स मॉनिटर देखो यहाँ से देख सकते हैं, और यहाँ से टास्क मॉनिटर देख सकते हैं, टास्क शेड्यूलर देख सकते हैं, राइट। सिस्टम इंफॉर्मेशन क्या है, पूरे सिस्टम की इंफॉर्मेशन आपको दिखा देगा। तो ये सब क्या है, माइक्रोसॉफ्ट में अलग अलग दे रखा है, और जो हम थर्ड पार्टी टूल्स लेते हैं उसमें ये सारी चीज़ें एक में रहेगा, एक ही टूल्स में रहेगा। तो ईजिली आप क्या कर लेते हैं, यहाँ देखो ये जो रिसोर्स मॉनिटर, यहाँ पे प्रोसेसर का स्पीड और ये सारा स्पीड यहाँ पे दिखाता है आपको। ये मॉनिटर आप यहाँ से कर सकते हैं किसका स्पीड है, कौन ड्रॉप हो रहा है, कौन एप्लीकेशन रन हो रहा है, किसको डिलीट करना, किसको रन करना, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से। तो इसीलिए मैंने बोला कि ये क्या है ना, क्वाइट डिफ़िकल्ट है ये माइक्रोसॉफ्ट का जो इनबिल्ट टूल है। और जो एक्सटर्नल टूल हम लोग यूज़ करते हैं थर्ड पार्टी वाला, बहुत इजीली हम मैनेज कर लेते हैं। यहाँ दिखाएगा क्लियरली रेशियो वाइज कि कितना परसेंट है माइक्रो प्रोसेसर चल रहा है, कितना रैम, कितना स्पेस यूटिलाइज हो रहा है, सब कुछ सारा इन्फॉर्मेशन आपको दे देता है, कोई भी समझ जाएगा। ओके गाइस, तो आ, मेरे कहने का मतलब ये था कि ये विंडो मॉनिटरिंग टूल जो है, जो माइक्रोसॉफ्ट ने बाय डिफ़ॉल्ट इनबिल्ट कर रखा है, इसको बताने का ये सेशन में नहीं लेना चाह रहा था मैं, लेकिन इसलिए बताया क्योंकि मॉनिटरिंग टूल मैंडेटरी है। एक एक बात ये जान लो कि कंपनी में अगर आप जॉब कर रहे हैं, बहुत सारे एम्प्लॉय है, बहुत सारे सिस्टम है, तो एक टीम होती है एक्चुअली इसकी मॉनिटरिंग टीम के लिए, उसमें एक ग्रुप रहेगा कुछ लोगों का, वो लोग केवल मॉनिटर करते हैं डिपेंड करता है कैसे मॉनिटर करते हैं सर्वर या क्लाइंट का, या तो थर्ड पार्टी टूल लेके कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट का टूल ले रहे हैं, तो ज़्यादातर पचानवे परसेंट कंपनी जो थर्ड पार्टी टूल लेके करती है, एल डी एम एस है, चाहे वेरिटास है, चाहे कोई और पैम टूल है, कोई भी जो भी लेटेस्ट टूल रहेगा उसको यूज़ करेंगे वो लोग, उसका लाइसेंसिंग रहता है उनके पास, राइट। तो उसको कैसे मॉनिटर करना है, कैसे मैनेज करना है, ये इसी को हम क्या बोलते हैं, मॉनिटरिंग टीम बोलते हैं, राइट। मॉनिटर करना, मॉनिटर करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, मॉनिटरिंग टूल्स होना चाहिए। तो यही ये टूल है। तो ये टूल जो मैंने बताया आपको event viewer, ये माइक्रोसॉफ्ट का बाय डिफ़ॉल्ट इनबिल्ट टूल है जो सर्वर में, सभी सर्वर में रहेगा, बट इससे हम रियल में मॉनिटर करना इजी नहीं रहेगा। तो कोई भी कंपनी इससे, इस टूल से मॉनिटर नहीं करती है, थर्ड पार्टी टूल्स लेके करती है। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा क्या चीज़ इसका मतलब है, क्या है, राइट। और कोई डाउट है इस रिलेटेड, टूल्स रिलेटेड, तो आप हमें बताओ। और अगर पैम टूल्स के बारे में अगर आप, आप लिख पढ़ना चाह रहे हैं, सीखना चाह रहे हैं, तो आप कमेंट करो, मैं पैम टूल्स का वीडियो, लेटेस्ट जो टूल अभी चल रहा है उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा आपके लिए। ओके, तो आज का सेशन बस यही है इस वीडियो में। Thank you so much. और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो गाइस, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फर्स्ट टाइम अगर आप देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, ताकि क्या होता है जो भी हम न्यू वीडियो डालेंगे, लेटेस्ट वीडियो, वो आपको उसका नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक मिल जाएगा। कभी कभी आपके पास टाइम नहीं रहता है, सर्च नहीं कर पाते और बाद में सर्च करते हैं तो वो टेक्नोलॉजी निकल जाती है, राइट। तो इसलिए बेल आइकन ज़रूरी है। So guys, thank you so much, see you next video.